सबसे पहले आप अपनी उस पोस्ट को ओपन करें जिसके अंदर आप अनलिमिटेड traffic भेजना चाहते हैं। जहां पे आपका टाइटल लिखा है वहां से लेके बिल्कुल लास्ट तक आपको सारा टेक्स्ट कॉपी करना है, जैसे मैं अभी कर रहा हूं। यहाँ पे मैंने क्लिक करा और सारे टेक्स्ट को मैंने कॉपी कर दिया। कॉपी करने के बाद आपने गूगल ओपन करना है और यहाँ पे गूगल ऐप्स की ऑप्शन मिलेगी, इसके ऊपर आपने क्लिक करना है। थोड़ा सा नीचे करेंगे, यहाँ पे आपको डॉक्स का बटन दिख रहा है। जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ से आपने ब्लैंक के ऊपर क्लिक करना है। आपने जितना कॉपी करा था उसको आप यहाँ पे पेस्ट कर दे। यहाँ पर आप देखेंगे मेरी किसी भी तरह की कोई एड्स नहीं आ रही, ना हेडर आ रहा है, ना ही मेरा कोई फुटर आ रहा है, और जो मेरे लिंक्स है वो भी एज इट इज सेम मेरे कॉपी पेस्ट हो गए और जितनी भी इमेजेस थी वो भी शो कर रही है। और यहाँ पे अगर आपकी कोई डेट आ रही है तो उसको आप यहाँ से सिलेक्ट करके डिलीट कर दे। मैं अपने टाइटल को यहाँ से सेंटर में लेके आऊँगा। उसके बाद आपको फाइल की ऑप्शन मिल रही है, इसके ऊपर आपने क्लिक करना है, डाउनलोड पे जाना है और यहाँ पे लिखा है पीडीएफ डॉक्यूमेंट, इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आप देखेंगे आपका जो वेब पेज है वो पीडीएफ फॉर्मेट में डाउनलोड हो चुका है और इतना क्लीन एंड क्लियर है और इसके अंदर इमेजेस भी आ रही है, इंटरनल लिंकिंग मैंने करी है वो भी यहाँ पे शो कर रही है। आप देखेंगे जैसे ही मैं क्लिक करूंगा, क्लिक करने के बाद डायरेक्ट मेरी वो पोस्ट ओपन हो चुकी है। अब आप ये सोच रहे होंगे कि मैंने आपसे पोस्ट को पीडीएफ में कन्वर्ट क्यों कराया। आज जो मैं आपको website बताने वाला हूँ फ्रेंड्स, उसके अंदर मिलियंस में traffic आता है और उसके अंदर जो लोग अपनी पोस्ट ऐड करते हैं उस पोस्ट में भी मिलियंस में traffic आता है। इसका प्रूफ मैं सबसे पहले आपको दिखा देता हूं जिससे आपको ट्रस्ट हो जाए। पर उससे पहले आपका जो टाइटल है उस टाइटल को आप कॉपी करेंगे और जो पीडीएफ फाइल आपकी सेव हुई है उसको आप रीनेम करके अपने टाइटल को वहां पे पेस्ट कर देंगे, जैसे मैंने अभी करा। यहाँ पे आप प्रूफ देख सकते हैं, मिलियंस में प्रूफ आ रहा है। आपके सामने मैं ये डिटेल्स दिखा रहा हूँ। अगर आप इसमें अपनी पोस्ट डालेंगे तो वो इसके अंदर सेव रहेगी महीनों तक, सालों तक, और आपको व्यूज आते रहेंगे। दो साल पहले, तीन साल पहले, सात साल पहले तक जो पोस्ट इसमें डाली गई है आप देखेंगे उसके अंदर कितने अच्छे व्यूज आ रहे हैं। आप चाहे तो सी ऑल पे क्लिक करके ये सारी डिटेल्स देख सकते हैं और इस website का कितना traffic आ रहा है, कैसे traffic आ रहा है, कहाँ कहाँ से traffic आ रहा है, वो सारी डिटेल्स मैं आपको बताऊंगा। यहाँ पर आप देखेंगे पी ए, डी ए और स्पैम स्कोर कितना अच्छा है। अगर आप पोस्ट डालेंगे तो स्पैम स्कोर का इश्यू खत्म है, डी ए नाइन्टी फाइव है, पी ए सिक्सटी टू है और इसकी traffic की अगर मैं बात करूं तो फ्रेंड्स मिलियंस में इसमें traffic आ रहा है। आप देखेंगे हंड्रेड मिलियन तक traffic गया है, अभी सेवेंटी एट मिलियन के अराउंड traffic गया है। और कहाँ से traffic आ रहा है? मैक्सिमम traffic आपको मैक्सिको से दिखेगा, इंडिया, कोलंबिया, फिलीपींस और यूनाइटेड स्टेट। इस तरह की website में आर्टिकल डालने में कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप इतनी मेहनत करते हैं अपनी website को ग्रो करने के लिए, traffic लाने के लिए, अगर एक इस website में भी ट्राई कर लेंगे तो उसमें कोई हार्म नहीं है। राइट साइड टॉप में आपको साइन अप की ऑप्शन दिख रही है, इसके ऊपर आपने क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप गूगल, फेसबुक और ईमेल से भी साइन अप कर सकते हैं।
मैंने गूगल से साइन अप करा और मेरा साइन अप सक्सेसफुल हो चुका है। अब यहाँ से मैं अपने इस आइकन पे जाऊँगा, अकाउंट सेटिंग्स पे क्लिक करूँगा और पर्सनल डिटेल्स पे मैं क्लिक करूँगा। यहाँ पर आप देखेंगे मेरे ईमेल आईडी में एक वेरिफिकेशन लिंक भेजा है। जैसे ही मैंने अपना ईमेल आईडी ओपन करा तो यहाँ पे मुझे वेरिफिकेशन लिंक मिला। यहाँ से मैं इस लिंक को कॉपी करूँगा क्योंकि मेरा ये दूसरे ब्राउज़र में ओपन है। जैसे ही मैंने लिंक पेस्ट करा तो यहाँ पे आप देखेंगे थैंक यू की ऑप्शन आ गई। अब यहाँ से वापस मैं अपने अकाउंट सेटिंग्स में जाऊँगा, उसके बाद फिर से पर्सनल डिटेल्स में जाऊँगा, पेज को नीचे करूँगा और अपनी website का लिंक यहाँ पे ऐड कर दूँगा। और मेरी इंडस्ट्री क्या है उसको मैंने यहाँ से सिलेक्ट करना है, मतलब आप अपनी website की कैटेगरी को यहाँ से सिलेक्ट करेंगे। यहाँ से टेक्नोलॉजी, सॉफ्टवेयर, इंटरनेट, इसको मैंने सिलेक्ट करा। नीचे डिटेल्स फिल करने के बाद आप देखेंगे मैंने कंप्लीट फॉर्म फिल कर दिया है। आप चाहे तो video को पॉज कर सकते हैं और उसके बाद सेव के ऊपर आपने क्लिक करना है। यहाँ तक आप सब कुछ समझ गए होंगे। आप अपनी पीडीएफ क्रिएट करके उसे रीनेम भी कर चुके हैं। अब उस पीडीएफ को आपने अपलोड करना है और उसके साथ साथ आपने किन पॉइंट्स का ध्यान रखना है अब मैं आपको वो बताता हूँ। राइट साइड टॉप में अपलोड का बटन है, इसके ऊपर मैंने क्लिक करा। यहाँ से आप ड्रैग एंड ड्रॉप भी कर सकते हैं, नहीं तो डायरेक्ट सिलेक्ट करके आप अपलोड भी कर सकते हैं। मैं यहाँ से ड्रैग एंड ड्रॉप करूँगा। उसके बाद I am not a robot के ऊपर मैंने क्लिक करा। जितनी देर में अपलोडिंग मेरी कंप्लीट हो रही है उतनी देर में मैं ये सारी फॉर्मेलिटीज़ पूरी कर देता हूँ। यहाँ से आपको अपनी कैटेगरी सिलेक्ट करनी है। मैंने एजुकेशन को सिलेक्ट करा। डिस्क्रिप्शन आपकी कम से कम 3000 वर्ड्स की होनी चाहिए। आपको अपने आर्टिकल में से कॉपी पेस्ट करके लिखना है जो मैं ऑलरेडी कर चुका हूँ। आप देखेंगे मेरे 3000 वर्ड्स कंप्लीट हो चुके हैं और यहाँ पे आपको कम से कम 20 टैग्स ऐड करने हैं। अगर आप उससे कम करेंगे या डिस्क्रिप्शन 3000 वर्ड से कम लिखेंगे तो आपका जो स्कोर है वो कम रहेगा और स्कोर कम होने की वजह से फ्रेंड्स ये ज़्यादा लोगों को दिखाई नहीं देगा। तो इसलिए आपको अपने डिस्क्रिप्शन और टैग्स भर भर के लिखने हैं जितना इन्होंने बोल रखा है। यहाँ पर आप देखेंगे मैंने काफ़ी सारे टैग्स लिख दिए, बहुत टाइम लग जाएगा इसलिए मैं इसको यहीं पे छोड़ रहा हूँ, पर आपने सारे कंप्लीट टैग्स तब तक लिखते रहने जब तक ये लाइन कंप्लीट नहीं होगी। प्राइवेसी वाली ऑप्शन में आप इसे पब्लिक रहने दें और उसके बाद आपने पब्लिश वाले बटन पे क्लिक करना है। आप देखेंगे मेरी पोस्ट का यूआरएल ये वाला है। अगर मैं इसे अपनी website में या कहीं पे भी एम्बेड करना चाहता हूँ तो उसके लिए भी मुझे यहाँ से कोड मिल गया है। अगर मैं इसे अपने ट्विटर, फेसबुक या कहीं पे भी शेयर करना चाहता हूँ तो वहाँ पे भी कर सकता हूँ। अब यहाँ से मैं इस लिंक पे क्लिक करूँगा, मेरा कोड कॉपी हो गया है और इसको मैं यहाँ पे पेस्ट करूँगा। यहाँ पर आप देखेंगे मेरी स्लाइड कुछ इस तरह की दिखाई दे रही है। अब मेरी कोशिश ये रहेगी, मतलब कोशिश क्या, मैं प्रे ये करूँगा कि जितने भी लोग इस स्लाइड को देखें तो उससे वो डाउनलोड ज़रूर करें।
जब कोई उसे डाउनलोड करेगा, यहाँ पर आप देखेंगे मेरी फाइल डाउनलोड हो चुकी है। जब डाउनलोड करके कोई इसे ओपन करेगा तो यहाँ से वो पढ़ना स्टार्ट करेगा और यहीं पे फ्रेंड्स आपकी website में traffic जाने वाला है, क्योंकि इंटरनल लिंकिंग मैंने कर रखी है, उसका इंटरेस्ट इसमें ज़रूर होगा। जैसे ही वो इसके ऊपर क्लिक करेगा तो डायरेक्ट मेरी website ओपन हो जाएगी और यहाँ से वो और भी मेरी पोस्ट पढ़ना स्टार्ट कर देगा और मेरी website में traffic आने लग जाएगा।